1996 में एक मैन मेड fish आया। आप दुनिया के किसी भी कोने में रहोगे और किसी भी aquarium शॉप में जाओगे, आपको वो aquarium fish मिलने को मिल जाएगा उस aquarium शॉप में। दोस्तों, आपको टाइटल से आपको पता ही चला रहेगा कि मैं कौन से aquarium fish के बारे में बात करने वाला हूँ। जी हाँ, मैं आज flowerhorn fish के बारे में बात करने वाला हूँ। दोस्तों, आप में से बहुत सारे जो fish कीपर्स हैं उनके पास अभी flowerhorn fish रहेगा या फिर आप लेने की सोचते रहोगे। देखो दोस्तों, हर एक fish कीपर ये चाहता है कि मैं flowerhorn fish को हमारे tank में रखूँ, पर यहाँ पे कुछ कमियों के कारण जो flowerhorn fish है वो 10 से 12 साल जीने वाली जो फिशेस रहती है वो कुछ ही सालों में, इनफैक्ट कुछ ही महीनों में वो मर जाती है। तो दोस्तों, आज का जो video है वो मैं flowerhorn fish के care tips के ऊपर बात करने वाला हूँ। मैं ऐसी आपको care tips बताने वाला हूँ जिसकी मदद से आप flowerhorn fish की जो देखभाल है वो अच्छे से कर सकते हो। दोस्तों, video शुरू होने से पहले मैं आपको एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करो, नोटिफिकेशन का जो बेल आइकन रहता है उसको प्रेस करो, क्योंकि ऐसे मैं नए नए वीडियोस लाते रहता हूँ वो भी हिंदी में। तो चलिए दोस्तों, ये video हम लोग शुरू करते हैं। flowerhorn fish की जो ओरिजिन है, मतलब कहाँ से ये जो flowerhorn fish है बना है, एशिया, थाईलैंड और ताइवान में इसका ओरिजिन है। मतलब इस कंट्री में से जो fish कीपर्स है उन्होंने क्रॉस ब्रीड करके flowerhorn fish को बनाया है। फर्स्ट जो वाइल्ड में जब भी flowerhorn fish को छोड़ा था, रिलीज़ किया था, वो सिंगापुर में और मलेशिया के जो रिवर्स है उनमें इंट्रोड्यूस किया था वाइल्ड में। तो flowerhorn fish की पहले हम लोग बिहेवियर की बात करेंगे। flowerhorn fish एक एग्रेसिव टेम्परामेंटल fish है, एक टेरिटोरियल fish है। उसके साथ अगर आपको कोई भी aquarium fish रखने का है तो आप में 10 बार सोचना पड़ता है कि ये aquarium fish को flowerhorn fish के साथ रखूँ या नहीं रखूँ। बहुत सारे जो tank mates है आप flowerhorn fish के साथ रख सकते हो। वो हम लोग जाके आगे जाके बात करेंगे कौन सी कैसे क्या हम लोग पॉसिबिलिटीज है वो क्रिएट कर सकते हैं। पहले हम लोग बात करेंगे flowerhorn fish के ग्रोथ साइज़ की। तो 10 से 12 इंचेस तक flowerhorn fish है ये ग्रो होती है, तो एक मैसिव साइज़ में ग्रो होती है। तो इसके लिए आपको पहले से ही जो सेटअप है वो प्रिपेयर रखना चाहिए। बाद में हम लोग बात करते हैं tank साइज रिक्वायरमेंट की। तो अगर आपके पास बेबी flowerhorn fish है तो आप उसे टेम्पररी बेस पे 2.5 फीट के tank में आप रख सकते हो। पर आपके पास अडल्ट flowerhorn fish है तो उसके लिए आपको जो tank है वो साइज़ वो अपग्रेड करना पड़ेगा four by two by two का।
अगर आप flowerhorn fish के साथ एक कम्युनिटी aquarium fish आप बनाना चाहते हो, एक कम्युनिटी tank आप बनाना चाहते हो, तो आपको फाइव फीट सिक्स फीट का जो tank साइज़ रहता है उसकी रिक्वायरमेंट लगेगी। आगे हम लोग बात करेंगे वाटर कंडीशन और वाटर चेंजिंग की। वाटर कंडीशन में आपको मैं बता दूं कि टेम्परेचर आपको 25 से लेके 28 सेल्सियस तक रखने का है flowerhorn fish के लिए। उसके साथ आपको जो पीएच जो मेंटेन करने का है वो सेवन टू एट आप पीएच मेंटेन करोगे तो बहुत ही अच्छा होगा। वाटर आप कभी भी एज वाटर यूज़ करो और first time आप जब भी flowerhorn fish को इंट्रोड्यूस करने वाले हो tank में तो वो प्रॉपरली tank वो साइकिल होना चाहिए। दूसरी बात है कि अगर मैं वाटर चेंजिंग की बात करूँगा, आपको वीकली 20 से 30 परसेंट है वो वाटर आपको चेंज करना चाहिए। तो ये आपके flowerhorn fish के लिए भी अच्छा होगा और वाटर एक बैलेंस में रहेगा और वाटर में ज़्यादा अमोनिया नाइट्रेट नाइट्रेट क्रिएट नहीं होगा और आपकी flowerhorn fish आपके tank में बहुत ही हैप्पीली रहेगी। और जो बीमारी होने की जो चांसेस रहते हैं वो बहुत ही ज़्यादा कम हो गए अगर आप इस प्रकार से वाटर कंडीशन और वाटर चेंजिंग आप flowerhorn fish के tank का करोगे तो। ये हम लोग बात करेंगे फूड के बारे में। तो एग्जैक्ट आपको फूड आपको flowerhorn fish को कैसा देना चाहिए, तो आप ट्राई करोगे flowerhorn fish को आप जो भी फूड दोगे तो आप लाइव फूड देने का ट्राई करो, जिसमें आप छोटे छोटे जो फिशेस रहते हैं आप वो दे सकते हो। बाद में आप ब्लड वर्म्स दे सकते हो, बाद में ब्लैक वर्म्स दे सकते हो, बाद में आप उनको गोट हार्ट दे सकते हो, चिकन हार्ट दे सकते हो। तो ये सारे जो फूड्स है आप अपने flowerhorn fish को दे सकते हो। उसके साथ मार्केट में बहुत सारे ब्रांड के जो फ्लेक्स फूड आते हैं वो भी आप अपने flowerhorn fish को दे सकते हो। इन सारे जो फूड्स है उनका आपको बैलेंस करना चाहिए, मतलब कुछ दिन आपको लाइव फूड से वो देना चाहिए, कुछ दिन आपको फ्लेक्स फूड देना चाहिए। तो ये अगर ऐसे आप बैलेंस रखोगे तो आपकी flowerhorn fish एक हेल्दी स्टेट में रहेगी आपके tank में। आगे हम लोग बात करेंगे tank mates की। अगर आपके पास अच्छा एक्सपीरियंस है fish कीपिंग का तो आप जाके flowerhorn fish के साथ आप कम्युनिटी aquarium fish आप बना सकते हो। बट अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है तो आप फ़िलहाल तो आप जो एक flowerhorn fish है वही अपने tank में रखो, ये बहुत ही अच्छा होगा। अगर आपको अदर tank mates के बारे में जानने का है तो मैंने एक स्पेशली एक इंडिविजुअल मैंने वीडियो बना के रखा है, उसका लिंक मैंने कमेंट बॉक्स में मैंने पिन किया है, तो वो आप वीडियो जाके आप देख सकते हो। उसमें मैंने सारे tank mates बताए हैं, तो आप उसके हिसाब से आपके पास जितना जो tank साइज़ रहेगा उसके हिसाब से वो fish है उनको आप इंट्रोड्यूस कर सकते हो flowerhorn fish के साथ। यहाँ पे अगर मैं जेंडर की बात करूँगा flowerhorn fish के, तो अगर flowerhorn fish का जो हेड है वो बड़ा रहेगा, उस पर जो हम्प रहता है वो बड़ा रहेगा तो समझ जाओ मेल है।
और जो फीमेल रहते हैं उसमें हम नहीं रहता है। दूसरी बात है कि जो मेल रहता है ओवरऑल साइज़ में बड़ा रहता है, फीमेल ओवरऑल साइज़ में छोटी रहती है, तो इससे भी हम लोग जेंडर है flowerhorn fish में पहचान सकते हैं। अगर आपको स्पेशल एक वीडियो चाहिए flowerhorn fish के मेल और फीमेल के ऊपर तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में आप बताओ कि आपको वीडियो चाहिए, तो मैं उसके ऊपर भी मैं आपको मैं वीडियो बना के दे दूँगा। दोस्तों यहाँ पे जो लास्ट जो टॉपिक है इस वीडियो को मैं कवर कर रहा हूँ वो है लाइफ स्पान, मतलब कितने साल तक ज़िंदा रह सकता है flowerhorn fish. तो flowerhorn fish है दस से बारह साल तक ज़िंदा रह सकती है अगर आप उसकी अच्छे से केयर करोगे तो। जो सारे जो टिप्स बताए उसको आप फॉलो करो तो आप flowerhorn fish की अच्छे से केयर कर सकते हो और उसको आप अच्छे से ग्रो कर सकते हो आपके tank में। तो दोस्तों ये मेरा वीडियो था flowerhorn fish के care tips के ऊपर। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा रहेगा, हेल्पफुल लगा रहेगा। मिलते कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग और अच्छे खासे टॉपिक के साथ। तब तक दोस्तों take care everyone and bye.